अगर आप नौकरी में हैं तो आप दुखी हैं, अगर आपको निकाल दिया जाए तो आप दुखी हैं, अगर आप शादीशुदा हैं तो आप दुखी हैं, अगर शादी नहीं हुई तो आप दुखी हैं। समस्या क्या है? ये वो चीजें हैं जिनकी आपने आकांक्षा की थी। जब वो चीजें हो रही हैं जिनकी आप आकांक्षा करते हैं तो आप दुखी हो रहे हैं। इस पर गौर किया जाना चाहिए।
जब हम ऐसे मुश्किल रिश्तों का सामना करते हैं जहाँ दूसरे व्यक्ति को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, चाहे वह बॉस हो या आपकी पत्नी। कई बार मैं कंट्रोल खो देता हूँ और ऐसा लगता है कि पूरा माहौल मेरे खिलाफ साजिश कर रहा है। क्या मैं स्थिति से खुद ही निपट सकता हूँ? क्या किसी और को दोष देना ठीक है? आपके हिसाब से जीवन में सकारात्मकता वापस लाने का क्या तरीका है?
देखिए, इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि आप उनमें से केवल एक का सामना करते हैं, या तो बॉस या पत्नी। कभी भी दोनों एक साथ नहीं होते, तो आप इधर उधर जा सकते हैं।
<laughs>
सेना से जुड़े होने के कारण आप कुछ समय के लिए पत्नी से बच सकते हैं और कुछ समय के लिए बॉस से बच सकते हैं। दूसरी नौकरियों में उन्हें हर दिन दोनों का सामना करना पड़ता है। माफ कीजिए, मैं यूं ही मजाक कर रहा हूं। <laughs> वैसे भी देखिए, आप न तो अपनी पत्नी के बिना रह सकते हैं और ना ही बॉस के बिना। दोनों आपके जीवन में जरूरी है। आपने करियर की तलाश की और आपको नौकरी मिली, आपको एक बॉस मिल गया। आपने रिश्ते की तलाश की, आपकी शादी हुई और आपको पत्नी मिल गई। तो ये वो चीजें हैं जिनकी आपने आकांक्षा की थी। जब आपकी आकांक्षा पूरी हो गई तो आप दुखी हो गए। इस पर गौर किया जाना चाहिए। ये पत्नी के बारे में नहीं है, ये बॉस के बारे में नहीं है, ये खुद के बारे में है। क्योंकि इंसान ऐसी स्थिति में आ चुका है कि आप जहां भी उसे रखते हैं वो दुखी होने का एक रास्ता खोज लेते हैं। ऐसा हुआ, एक दिन शंकरन पिल्लई का अपनी पत्नी से बहुत बड़ा झगड़ा हो गया।
Then in a fit of fury, he left the home and walked away in the evening.
फिर गुस्से में वो घर से निकला और शाम को चल दिया।
He loitered here and there just outside the town, not knowing where to go, what to do.
वो इधर उधर घूमता रहा, वो शहर के ठीक बाहर घूम रहा था, ये जाने बिना कि किधर जाना है, क्या करना है, क्योंकि तुरंत घर वापस जाना शोभा नहीं देता।
Going back immediately was not fashionable.
फिर उसने देखा एक साधु, एक सन्यासी बैठा हुआ था, शाम या रात के लिए पेड़ के नीचे बैठ रहा था।
Then he saw a sadhu, a sannyasi was settled down, settling down beneath the tree for the evening or the night. He looked at him and uh, he looked, he seemed to be very well organized and absolutely no issues.
शंकरन पिल्लई ने देखा कि साधु काफी व्यवस्थित था और बिना किसी परेशानी के लग रहा था। पेड़ के नीचे वे अच्छे से बैठा था।
Under the tree, he seems to be perfectly fine. Then he went to him and said, साधु महाराज, बीवी बहुत परेशान दे रहा है, कुछ सुलभ उपाय है तो बोलो।
फिर वो उनके पास गया और कहा, साधु ने उसे ऐसे देखा।
बेवकूफ, सुलभ उपाय है तो मैं क्यों साधु बन के यहां बैठ रहा हूं?
So, uh <laughs>
देखिए, हम कहते हैं
like uh, life is like juggling a ball.
जीवन एक गेंद के करतब जैसा है। अगर आप अकेले हैं तो बस एक गेंद करना आसान है।
If you're alone, just one ball, easy to do.
आप दो हो तो दो गेंदें, थोड़ा ज्यादा मुश्किल, ज्यादा ध्यान देने की जरूरत होगी।
You become two, two balls, little more difficult, more more Then you become four, you have four balls to juggle.
फिर आप चार हो गए, आपके पास करतब करने के लिए चार गेंदें हैं।
Then you have an Indian army on you, you have ten thousand balls to juggle.
अगर आपके पास एक भारतीय सेना हो तो आपके पास करतब करने के लिए दस हजार गेंदें होंगी। तो आप कितनी गेंदों को खुशी से घुमा सकते हैं, आपको उतनी ही गेंद उठानी चाहिए।
So, how many balls can you juggle joyfully? That's how many you If you aspire or enhance your activity without enhancing yourself, activity will cause misery.
अगर आप खुद को समर्थ बनाए बिना अपनी गतिविधि को बढ़ाना चाहेंगे तो आपका काम ही आपको दुख देगा।
So people, uh, you know, uh, one top executive in a country of an international company, a global CEO, came to me some time ago and in a deep state of distress, and said, Sadhguru, I can't take this, they're putting so much stress on me.
तो लोग एक देश की एक अंतर्राष्ट्रीय कंपनी के एक बड़े कार्यकारी, एक ग्लोबल सीईओ, कुछ समय पहले मेरे पास आए और एक गहरी संकट की स्थिति में मुझसे कहा, सदगुरु मैं इसे नहीं झेल सकता, वो मुझ पर इतना दबाव डाल रहे हैं। मैंने उनकी तरफ देखा और कहा, ठीक है, मेरी कामना है कि आपको निकाल दिया जाए।
I looked at him and said, okay then, may you be fired.
उन्होंने कहा, नहीं नहीं सदगुरु, आप क्या कह रहे हैं?
He said, no, no, Sadhguru, what are you saying?
मैंने कहा, अरे आप अपनी नौकरी को इतना झेल रहे हैं, मुझे यकीन है कि कई लोग आपकी जैसी नौकरी पाना चाहते हैं।
I said, hey, you're suffering your job so much. I'm sure that many people would aspire to your job. If you get fired, you can walk the beach happily.
अगर आपको नौकरी से निकाल दिया जाए तो आप खुशी से समुद्र तट पे घूम सकते हैं।
No, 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 Sadhguru, don't do that to me.
नहीं नहीं सदगुरु, मेरे साथ ऐसा मत करिए।
So if you're in the job, you suffer.
अगर आप नौकरी में हैं तो आप दुखी हैं, अगर आपको निकाल दिया जाए तो आप दुखी हैं, अगर आप शादीशुदा हैं तो आप दुखी हैं, अगर शादी नहीं हुई तो आप दुखी हैं।
You get fired, you suffer. If you're married, you will suffer. If you uh, <laughs> don't… if you're not married, you suffer.
समस्या क्या है?
The problem is this with not with the wife, not with the boss, not with the world.
समस्या ये है, समस्या इसके साथ है, पत्नी के साथ नहीं, बॉस के साथ नहीं, दुनिया के साथ नहीं।
Whatever they may be, I'm not trying to defend them, they may be anything, but whether I suffer or not suffer is essentially with me.
वे कुछ भी हों, मैं उनका बचाव करने की कोशिश नहीं कर रहा, वो चाहे जैसे भी हों, लेकिन मैं दुखी हूं या नहीं, ये निश्चित रूप से मेरे बारे में है।
As I said earlier, what the world throws at you, you
जैसे कि मैंने पहले कहा, दुनिया आप पर क्या फेंकती है ये आप नहीं चुन सकते, लेकिन आप उससे जो बनाते हैं वो सौ प्रतिशत आपका चुनाव है।
what you make out of it is one hundred percent your choice. This is what karma means.
कर्म का यही मतलब है। जब मैं कहता हूं मेरा जीवन मेरा कर्म है, पत्नी जैसी भी है, बॉस जैसे भी हैं, आपके आसपास की दुनिया जैसी भी है, हर तरह की परेशानी हो रही है,
When I say my life is my karma, life is somehow, boss is somehow, the world around you somehow, all kinds of uh, nuisance happening. <laughs> But uh,
लेकिन मैं इस एक को वैसे ही रखता हूं जैसे मैं चाहता हूं।
on the way I want. You may <laughs> I know you face different kind of enemy, but we face all kinds of people every day.
मुझे पता है कि आपका दूसरे तरह के दुश्मन से सामना है, पर हम हर दिन हर तरह के लोगों का सामना करते हैं।
People that I've never met, that I do not know, they <laughs> on me on daily basis.
जिन लोगों से मैं कभी नहीं मिला, जिन्हें मैं नहीं जानता, वो वो रोज मुझ पर जहर उगल रहे हैं।
I don't know from where that venom comes, maybe it's just extra protein in their body, I don't know.
मुझे नहीं पता वो जहर आता कहां से है, शायद ये उनके शरीर में मौजूद एक्स्ट्रा प्रोटीन है, मुझे नहीं पता।
But uh, they go on endlessly, doing all kinds of things, putting all kinds of obstacles to everything that we do.
पर वे लगातार हर तरह की चीजें करते हैं। हम जो कुछ भी करते हैं उसमें हर तरह की रुकावटें डालते हैं। हम जो कुछ भी करते हैं वो बड़े पैमाने पर लोगों की खुशहाली के लिए होता है, लेकिन वे उसे पसंद नहीं करते।
Everything that we do is inclusive for larger well-being, but they don't like it. There are people campaigning right now <laughs> against me <laughs> today.
मेरे खिलाफ अब भी लोग दुष्प्रचार कर रहे हैं कि पेड़ लगाना खतरनाक है।
Tree planting is dangerous.
ठीक है,
Okay.
उनका अस्तित्व में होना ही खतरनाक है। तो लोग आपके साथ क्या करते हैं, दुनिया आपके साथ क्या करती है, वो ऐसा ही होता है। आप अपने लिए क्या करना चाहते हैं ये आपके हाथ में, ये आपका कर्म है। मेरा जीवन मेरा कर्म है, कहने का यही मतलब है। मैं जैसा हूं वो सौ प्रतिशत मेरा बनाया है। कोई नहीं, कोई भी तय नहीं कर सकता कि मैं अभी कैसा रहूंगा। ये मैं ही तय करता हूं कि मैं अभी कैसा हूं। अगर आप तय कर लें कि आप अभी कैसे हैं, तो क्या आप खुद को आनंदित रखेंगे या दुखी, अगर आप इस सवाल का जवाब दे सकें।